Chandu Champion ये फिल्म ये आधारित है, ये ट्रू स्टोरी है और ये आधारित है मुरलीकांत पेटकर जी के ऊपर, जिन्होंने जिनकी पूरी लाइफ जर्नी है इस फिल्म में। I think मैं उसके बारे में, पूरी जर्नी के बारे में मैं चाहूँगा कि फिल्म देख के आपको पता लगे, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि इस कहानी, ये स्पोर्ट्स फिल्म से भी ज़्यादा, जो कि आपने ट्रेलर में स्पोर्ट्स देखे हैं और गानों में अभी तक देखा है, उससे भी ज़्यादा ये आई थिंक ह्यूमन ट्रायम्फ की स्टोरी है, एक जज्बे की कहानी है और बहुत ही इंस्पायरिंग टेल है। आई, तो मुझे लगता है कि ये बहुत, बहुत लोगों को इंस्पायर भी करेगी उनके ड्रीम्स तक पहुंचने के लिए। एंड, एंड हाँ, काफ़ी मेहनत लगी है ये चीज़ करने में। I am, I am very proud of this film. मुझे लगता है ये मे-, मेरे करियर की बहुत स्पेशल फिल्म है, अ, और मेरे लिए बहुत एक पर्सनल लेवल से मैं इससे जुड़ा हुआ हूँ। अ, जो इनकी स्टोरी है उससे भी मैं कहीं ना कहीं मेरी स्टोरी को भी जोड़ पाता हूँ। अ, तो मुझे लगा कि why not do a trailer launch, या पहली चीज़ जो फिल्म की आती है वो वहाँ से शुरुआत हो जहाँ पे मैंने ड्रीम किया था एक्टर बनने का, मैंने सपना दिया था। And because it's a story, जब आप ये फिल्म देखेंगे तो आप समझेंगे it's like an Indian dream, it's that kind of a story जिसमें, uh, जिसमें हर, uh, इंसान अपनी कहानी को ढूंढ पाएगा और रिलेट कर पाएगा। तो सब ड्रीमर्स की कहानी है। और, uh, तो मैंने जहाँ से ड्रीम किया था, मुझे लगा कि शायद वहाँ पे Chandu Champion का ट्रेलर लॉन्च होना चाहिए एंड सबको ये, अ, अच्छा भी लगा। तो हम सब, कबीर सर, साजिद सर, अ, सब लोग, पूरी टीम वहाँ पे गई, सारे जर्नलिस्ट, अ, थैंकफुली सब लोग, हम लोग साथ में वहाँ पे पहुँचे और पूरा इवेंट कवर किया। एंड, एंड बहुत अलग एक्सपीरियंस था, मतलब मेरे लिए पर्सनली वो बहुत ही, अ, होम कमिंग सा, अ, था। और जिस तरीके से वेलकम हुआ, जिस तरीके से, अ, ग्वालियर ने इतना प्यार दिया, अ, हम सबको, और तो मैं सब, सबके लिए बहुत बहुत आभारी हूँ इस सब के लिए। एंड, अ, एंड या तो ये इसलिए आई थिंक कहीं ना कहीं क्योंकि वो स्टोरी, अ, एक, अ, एक, अ, जर्नी की कहानी है, तो मुझे लगा वो रिलेटेबल फैक्टर है उस चीज़ का। तो दैट्स
हमने देखा वहाँ खुशी मनाने लगभग पूरा ग्वालियर स्टेडियम में इकट्ठा हो गया, आपके फादर भी स्टेज पे आए, Feel so proud of you.
जी। जी।
और इस तरह की जर्नी मुझे लगता है ऐसी चीज़ों से और लोग भी इंस्पायर होते हैं जो छोटे शहरों से आते हैं।
जी। जी।
क्या ऐसा था आपका सोचना कि हाँ और लोगों को भी इंस्पिरेशन मिले?
आई थिंक मुझे काफ़ी, अ, अलग-अलग शहरों से, अ, अ, बहुत ऐसे मैसेजेस आते हैं या लोग मुझसे मिलने भी आते हैं जब वो कुछ, अ, कि, किसी को कोई कंफ्यूजन हो रहा होता है कि हम क्या करें हमारे, अ, स्पेशली एक्टिंग करियर में अगर किसी को घुसना है तो, अ, क्योंकि वो ये रिलेट कर पाते हैं चीज़ से कि मैं भी कहीं बाहर से आया था और, अ, ये हम में से एक है, you know, so they, they relate to this story. तो, उम, तो जब हम लोग जब ग्वालियर भी जा रहे थे तो मुझे, मुझे उस बात का एहसास है कि उस चीज़ से काफ़ी लोग, अ, अ, इंस्पायर भी होते हैं इ-, इस चीज़ को लेकर कि हम भी हमारे सपने पूरे कर सकते हैं, हमारे भी ड्रीम्स पूरे हो सकते हैं, बस हार्डवर्क या सेल्फ बिलीफ की ज़रूरत है। और, अ, सो सो आई थिंक जब वहाँ पे गया और जब वहाँ पे सबको देखा, जिस तरीके का रिस्पॉन्स वहाँ पे मिला, अ, बहुत ज़्यादा ओवरवेलमिंग हो गया था मेरे लिए, मेरी फैमिली के लिए, बिकॉज और पापा के लिए भी बहुत ज़्यादा ओवरवेलमिंग था उस टाइम वहाँ पे, अ, तो इसलिए मैंने उनको स्टेज पे भी उस टाइम लास्ट पे बुलाया था एंड तो he was really emotional after that. तो वो थोड़ा अ, अपने शहर में ऐसी चीज़ होना बहुत बड़ी बात हो जाती है सबके लिए।